हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। देखिए दोस्तों, आज SSC CHSL exam का पहला दिन था। 12 अप्रैल को तीनों ही शिफ्टों का जो पेपर है ना, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, तीनों ही शिफ्टों का पेपर समाप्त हो चुका है। उम्मीद करता हूँ सभी का एग्जाम आज अच्छा गया होगा। ऑल शिफ्ट में दोस्तों 75 जो जीके जीएस करंट अफेयर के 100% रियल क्वेश्चन जो पूछे गए थे, वही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो आप वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना, जिनका भी एग्जाम आगे है ऐसे ही क्वेश्चन आपके पेपर में भी पूछे जाएंगे। और साथ में दोस्तों पीडीएफ फाइल अगर डाउनलोड करना है तो सर्च कीजिए Telegram channel educational study point, या फिर आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, क्वेश्चन पेपर आपके स्क्रीन पे है। सबसे पहले अपने तीसरे शिफ्ट के क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद सेकंड शिफ्ट और लास्ट में फर्स्ट शिफ्ट के। तो फर्स्ट क्वेश्चन है थर्ड शिफ्ट का, सरदार सरोवर बांध कहां पर स्थित है? देखिए दोस्तों, सरदार सरोवर बांध से क्वेश्चन पूछा गया है जो कि नर्मदा नदी पर स्थित है गुजरात राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने थर्ड शिफ्ट का, हुंदरू जो जलप्रपात है ये कहाँ पर स्थित है? हुंदरू जलप्रपात की बात करें तो ये आपका झारखंड राज्य में स्थित है। हेमंत सोरेन यहाँ के सीएम है वर्तमान में। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन नंबर तीन पूछा गया था तीसरे शिफ्ट में कि जो लेप्रोसी जो रोग है ये किससे होता है? देखिए दोस्तों, लेप्रोसी रोग की बात करते हैं तो ये आपका बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था क्वेश्चन नंबर चार तीसरे शिफ्ट में, ढाका मैराथन में जो फोर्थ रैंक है ना, फोर्थ रैंक पर कौन रहा था? देखिए दोस्तों, फोर्थ रैंक एक इंडियन की थी, इसलिए ये क्वेश्चन पूछा गया है। ढाका मैराथन में फोर्थ रैंक पे जो है ना जिगमेट डोलमा जो है ना ये फोर्थ रैंक पे थे। तो यहाँ पे आंसर जिन्होंने भी जिगमेट डोलमा किया है तो बिल्कुल आपका आंसर राइट था। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया अठारह की क्रांति से कि अठारह की क्रांति के समय कौन मुगल शासक था? तो देखिए, नेतृत्व किया था अठारह की क्रांति का बहादुर शाह जफर ने। तो बहादुर शाह जफर जिन्होंने भी आंसर किया था इस क्वेश्चन का, बिल्कुल आपका आंसर राइट है। नेक्स्ट आपसे तीसरे शिफ्ट का क्वेश्चन नंबर छः पूछा गया था, 2020 की आईआईटी रैंकिंग में प्रथम स्थान पर कौन सा आईआईटी संस्थान था? देखिए 2020 की आईआईटी रैंकिंग में फर्स्ट रैंक पे था आईआईटी मद्रास। तो जिन्होंने भी आईआईटी मद्रास किया है ना तीसरे शिफ्ट में, इसका क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल आपका राइट है। वीडियो अच्छा लग रहा है तो साथ साथ में आप वीडियो को लाइक, शेयर और इस सेशन को जरूर सब्सक्राइब करना। और साथ में दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा ऐसी शिफ्ट की एनालिसिस सबसे पहले देखने के लिए। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया तीसरे शिफ्ट का क्वेश्चन नंबर सात, कोशिका की खोज किसने किया था? कोशिका की खोज किया था रॉबर्ट हुक ने। तो जिन्होंने भी आंसर रॉबर्ट हुक किया इस क्वेश्चन का, बिल्कुल आपका आंसर राइट है। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन नंबर आठ, वर्तमान में यूपीएससी के चेयरमैन कौन है? यूपीएससी के चेयरमैन हैं प्रदीप कुमार जोशी जी। बहुत सारे क्वेश्चन जो है ना आज दोस्तों हमारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको करवाए थे वहां से बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिले हैं, तो वो क्वेश्चन जरूर देखना जिन्होंने भी नहीं देखा है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन, केरल में फर्स्ट टाइम प्रेसिडेंट रूल कब लागू हुआ था? देखिए फर्स्ट टाइम जो प्रेसिडेंट रूल लागू हुआ था वो 1959 में लागू हुआ था। और किस आर्टिकल के तहत? तो आप कहोगे तीन सौ छप्पन आर्टिकल के तहत। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन नंबर 10 आज के शिफ्ट में पूछा गया, तीसरे शिफ्ट में, कि फायर पार्क कहां पर स्थित है। फायर पार्क से क्वेश्चन आया था, ये ओडिशा में स्थित है। नवीन पटनायक जी सीएम है वर्तमान में ओडिशा के, भुवनेश्वर कैपिटल है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, एलिसिया टेस्ट कौन सी बीमारी की जांच के लिए होता है। देखिए दोस्तों, एलाइसिया जो टेस्ट है ना, ये होता है एड, जो एड्स की बीमारी है ना, एड्स की बीमारी के लिए ये जांच करवाया जाता है। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया था क्वेश्चन नंबर 12 तीसरे शिफ्ट का, राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी के महानिदेशक कौन है। राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी के महानिदेशक हैं तरुण कुमार जी। तो जिन्होंने भी आंसर तरुण कुमार किया इस क्वेश्चन का, बिल्कुल आपका आंसर राइट है। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर तेरह पूछा गया तीसरे शिफ्ट का, मुख्यमंत्री माटी कला रोजगार योजना कौन से राज्य से संबंधित है। मुख्यमंत्री माटी कला रोजगार योजना उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित है। तो उत्तर प्रदेश जिन्होंने भी आंसर किया है इसका बिल्कुल आपका आंसर राइट है। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन नंबर चौदह पूछा गया तीसरे शिफ्ट का, महावीर स्वामी की माता का नाम क्या था। महावीर स्वामी की माता का नाम था त्रिशला। तो जिन्होंने भी त्रिशला आंसर किया इस क्वेश्चन का, बिल्कुल आपका आंसर राइट होगा। नेक्स्ट आपसे कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिला है और आज तीनों ही शिफ्टों में कंप्यूटर से क्वेश्चन पूछे गए हैं। यूआरएल का फुल फॉर्म पूछा था, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर यूआरएल का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा था, नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है। नाथुला दर्रा की बात करें तो ये आपका लोकेटेड है सिक्किम में। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था तीसरे शिफ्ट में, गंगा की किस सहायक नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। गंगा की जो कोसी सहायक नदी है ना, कोसी सहायक नदी को बिहार का शोक बोला जाता है। तो जिन्होंने भी आंसर इसको किया है बिल्कुल आपका आंसर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था, दो आईसीसी की तरफ से बेस्ट अंपायर अवार्ड 2020 किसे दिया गया है। आईसीसी की तरफ से बेस्ट अंपायर अवार्ड 2020 नितिन मेमन मेनन को दिया गया। तो यहाँ पे जिन्होंने भी आंसर नितिन मेनन किया है ना, उनका आंसर राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था, प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है। प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत की रैंक 142 है, 142वें नंबर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है। मैंने ये क्वेश्चन आपको बहुत बार प्रैक्टिस सेट में करवाया था, 22 मार्च, 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि गोल्डन थ्री थ्री होल्ड नामक जो किताब है किसने लिखी थी। देखिए गोल्डन थ्रेशोल्ड नामक जो किताब है ये सरोजनी नायडू जी के द्वारा लिखी गई थी। तो जिन्होंने भी आंसर इस शिफ्ट में सरोजनी नायडू किया इस क्वेश्चन का, बिल्कुल आपका आंसर राइट होगा। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया तीसरे शिफ्ट में, 2011 की जनगणना के अनुसार कुल साक्षरता दर कितनी थी। भारत की देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार कुल साक्षरता दर थी चौहत्तर दशमलव जीरो चार परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा था, वर्तमान में जम्मू कश्मीर के चीफ जस्टिस कौन है। वर्तमान में जम्मू कश्मीर के चीफ जस्टिस हैं पंकज मित्तल। और सेकंड शिफ्ट में आपसे पूछा था तेलंगाना का, ऑप्शन यहाँ पे जो है ना पंकज मित्तल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था खेड़ा सत्याग्रह कब हुआ था? खेड़ा सत्याग्रह की बात करें तो ये 1918 में खेड़ा सत्याग्रह हुआ था। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन तीसरे शिफ्ट का, सतलुज नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है? सतलुज नदी के किनारे फिरोजपुर शहर बसा हुआ है। तो देखिए तीसरे शिफ्ट के 100% रियल 25 क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिए हैं। अब क्वेश्चन करेंगे अपने सेकंड शिफ्ट में पूछे गए। फर्स्ट क्वेश्चन सेकंड शिफ्ट का, कंप्यूटिंग में जब सिस्टम इनपुट पर प्रतिक्रिया देना बंद कर देता है तो उसे क्या कहा जाता है? देखिए कंप्यूटिंग में जब सिस्टम इनपुट पर प्रतिक्रिया देना बंद कर देता है तो उसे हम हैंग बोलते हैं। तो हैंग इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा था ऋषि कुलिया या नदी किस राज्य में है? देखिए दोस्तों ऋषि कुलिया या नदी जो है उड़ीसा राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन था नागुलेश्वरम मंदिर किस देश में है? नागुलेश्वरम मंदिर की बात करें तो ये आपका श्रीलंका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था सेकंड शिफ्ट में, प्रकाश अमृतराज किस खेल से संबंधित हैं? प्रकाश अमृतराज जो है ना ये टेनिस खेल से संबंधित हैं। सभी क्वेश्चन 100% रियल हैं और यही क्वेश्चन जो है ना इस प्रकार के आने वाले शिफ्टों में पूछे जाएंगे, इसलिए जिनको भी एग्जाम बाद में है ना ये क्वेश्चन रट कर जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था सेकंड शिफ्ट का, सरकार द्वारा कितने सार वाट्स पर केजी के मोबाइल फ़ोन बनाना वैलिड है? सरकार द्वारा टोटल जो है ना 1.6 वाट, वाट पर केजी के मोबाइल फ़ोन बनाना वैलिड है। तो यहाँ पे आंसर जिन्होंने भी 1.6 वाट पर किलोग्राम किया है इस क्वेश्चन का, उन सभी का आंसर राइट था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था 2019 वर्ल्ड पॉपुलेशन रिव्यू की रिपोर्ट के अनुसार भारत अर्थव्यवस्था में कौन से स्थान पर है? 2019 में वर्ल्ड पॉपुलेशन रिव्यू की रिपोर्ट के अनुसार भारत जो है ना पांचवें नंबर पे है। वर्तमान में रैंक जो है भारत की ये छठी नंबर, छठे नंबर पे है। नंबर वन पे जो है ना वर्तमान में यूएसए है, दो नंबर पे चाइना, तीन नंबर पे है जापान, चार नंबर पे है जर्मनी, पाँच नंबर पे है यूनाइटेड किंगडम, छः नंबर पे वर्तमान में हम हैं और सात नंबर पे है फ्रांस। और एग्जाम में सेकेंड शिफ्ट ने पूछा था 2019 में, 2019 में हमारी रैंक थी पांचवीं। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कौन सा मेला गुजरात में लगता है? ऑप्शन में माधवपुर का मेला था और यही हमारा राइट आंसर भी होगा, माधवपुर का मेला गुजरात में लगता है। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया उबुंटू जो है ये क्या होता है? उबुंटू क्या होता है? तो देखिए ये एक कंप्लीट लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम इसको हम बोलते हैं। एक कंप्लीट लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ना उबुंटू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था साइंस का, गोस किसकी यूनिट होती है? गोस जिसे जी द्वारा निरूपित किया जाता है। सीजीएस पद्धति में चुंबकीय क्षेत्र की इकाई है ये, जिसे चुंबकीय फ्लक्स घनत्व और चुंबकीय प्रेरण के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया फरवरी से रिलेटेड, फरवरी 2020 में भारत और यूके के मध्य कौन सा युद्ध अभ्यास हुआ था? तो ये हुआ था अजय वॉरियर नाम का युद्ध अभ्यास और यह इसका पांचवां संस्करण था। इसका आयोजन 13 से 26 फरवरी के मध्य हुआ था। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया, 100 परसेंट ऑर्गेनिक दर्जा पाने वाला केंद्र शासित प्रदेश भारत का कौन सा है पहला? तो पहला जो ना 100 परसेंट ऑर्गेनिक केंद्र शासित प्रदेश पाने वाला, दर्जा पाने वाला जो केंद्र शासित प्रदेश है, ये आपका लक्षद्वीप हो जाएगा। और अगर आपसे आने वाले शिफ्टों में पूछे राज्य कौन सा है तो राज्य आपको हो गए सिक्किम। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, बीआरओ ने चार धाम परियोजना के तहत किस राज्य में सुरंग का निर्माण किया था? बीआरओ ने चार धाम परियोजना के तहत जो है ना उत्तराखंड राज्य में सुरंग का निर्माण किया था। ऑप्शन यहाँ पे जिन्होंने भी उत्तराखंड को टिक किया है ना, उनका आंसर बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा था सेकंड शिफ्ट में, अमनेस्टी बुक किसके द्वारा लिखी गई है? अमनेस्टी बुक जो है ना, इसे अरविंद अडिगा ने लिखा था। तो अरविंद अडिगा जिन्होंने भी टिक किया है ऑप्शन, बिल्कुल आपका आंसर राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था सेकंड शिफ्ट का, स्वतंत्रता के बाद पहले विधि आयोग की स्थापना किसने किया था? स्वतंत्रता के बाद पहले विधि आयोग की स्थापना से क्वेश्चन पूछा गया। देखिए, भारत सरकार ने स्वतंत्र भारत का प्रथम विधि आयोग वर्ष 1955 में भारत के तत्कालीन अटॉर्नी जनरल एम सी सीतलवाड़ की अध्यक्षता में गठित किया। तो यहाँ पे आंसर था एम सी सीतलवाड़, और कब किया? 1955 में, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया, ओलंपिक खेलों में किस भारतीय महिला ने स्वर्ण पदक, सॉरी सर्वप्रथम पदक जीता था? ओलंपिक खेलों में भारतीय महिला कर्णम मल्लेश्वरी ने सबसे पहले पदक जीता था और इनका संबंध है वेट लिफ्टिंग से। और यहाँ पे दो क्वेश्चन मिले हैं हमें। एक क्वेश्चन हमें कैंडिडेट ने बताया कि रेसलिंग में पहला मेडल पूछा था, तो अगर रेसलिंग में पूछा था ना पहला ओलंपिक मेडल, तो ये साक्षी मलिक ने जीता था 2016 का रियो ओलंपिक में। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, इनमें से कौन कुषाण वंश से संबंधित नहीं है? तो यहाँ पे मैं बता दूं ऑप्शन में हुमायूं था, और हुमायूं हमारा करेक्ट आंसर इसलिए होगा क्योंकि हुमायूं मुगल वंश से संबंधित था, ना कि कुषाण वंश से। तो यहाँ पे हुमायूं जिन्होंने भी आंसर किया था उनका आंसर राइट है। कुषाण वंश में कनिष्क सर्वश्रेष्ठ सम्राट था, ध्यान रखिएगा। भारत में कुषाण साम्राज्य की स्थापना कुजुल कडफिसेस ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था आपसे सेकंड शिफ्ट में, रेणुका झील भारत के किस राज्य में स्थित है? तो रेणुका झील भारत के हिमाचल प्रदेश राज्य में दोस्तों लोकेट करता है। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा था सेकंड शिफ्ट में कि मुर्शिदाबाद डायनेस्टी किसके द्वारा बसाई गई थी? मुर्शिदाबाद डायनेस्टी को जो है ना मुगल सम्राट अकबर ने बसाया था, और साथ में ध्यान रखिएगा फतेहपुर सीकरी का निर्माण भी अकबर ने ही करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज की बात करते हैं तो ये अनुच्छेद 32 के अंतर्गत आता है। और ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसे भारतीय संविधान की हृदय और आत्मा भी कहा जाता है अनुच्छेद 32 को। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था, प्याज का लाल रंग किसके कारण होता है? तो ये होता है एंथोसाइनिन के कारण। एंथोसाइनिन के कारण प्याज का रंग लाल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था, पंबन द्वीप कौन से भारतीय राज्य में स्थित है? बात करें पंबन द्वीप की तो ये दोस्तों स्थित है तमिलनाडु भारतीय राज्य में। तो जिन्होंने भी तमिलनाडु टिक किया है, बिल्कुल उनका आंसर राइट था। नेक्स्ट आपसे पूछा गया, वर्तमान में इंडिया के सीवीसी के चेयरमैन कौन है? सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर के कमीशन के वर्तमान में चेयरमैन है संजय कोठारी जो है ना, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के चेयरमैन हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 2021 में कितने भारतीय मिशनों को खोलने की मंजूरी दी है? तो ये दिए दोस्तों एस्टोनिया, पेरगावे और डोमिनिकन डोमिनिकन गणराज्य को। ठीक है, तो यहाँ पे तीन इसका करेक्ट आंसर था, एस्टोनिया, पेराग्वे और डोमिनिकन गणराज्य को। ठीक है दोस्तों, यहाँ से जो है ना हमारे फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं और फर्स्ट शिफ्ट का सेकंड क्वेश्चन पूछा था आज, तमिलनाडु में भगवान मुरुगन को, को समर्पित त्योहार कौन सा है? तो ये है दोस्तों थाईपुसम। थाईपुसम जो है ना तमिलनाडु में भगवान मुरुगन को समर्पित त्योहार है। नेक्स्ट आपसे फर्स्ट शिफ्ट में पूछा था क्वेश्चन, रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब हुई थी? रामकृष्ण मिशन की स्थापना 1 मई अठारह को कोलकाता में स्वामी विवेकानंद द्वारा किया गया था। नेक्स्ट आपसे फर्स्ट शिफ्ट में पूछा था क्वेश्चन, उस जगह का नाम बताइए जहां बौद्ध भिक्षु बौद्ध भिक्षु रहते थे। तो ये था दोस्तों विहारा। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमें आंसर करना था, दोनों में से जो भी ऑप्शन में था उसके हिसाब से हमें आंसर करना था। नेक्स्ट आपसे फर्स्ट शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों, ध्वनि से अधिक वह को क्या कहा जाता है? ध्वनि से अधिक को हम बोलते हैं one Mach is equal to supersonic speed. Supersonic speed इसका करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, दिसंबर 2020 में किस बैंक ने RuPay select debit card launch किया? दिसंबर 2020 में जो है ना दोस्तों सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने RuPay select debit card launch किया था। तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया जिन्होंने भी आंसर टिक किया है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था फर्स्ट शिफ्ट में, किस ग्रह के उपग्रहों की संख्या सबसे अधिक होती है? तो ये होती है शनि के। टोटल बयासी इसके 82 इसके टोटल उपग्रह हैं। तो यहाँ पे जिन्होंने भी आंसर शनि दिया है बिल्कुल आंसर राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था, महाराष्ट्र के किस झील को 2020 में रामसर साइट में शामिल किया गया है? करंट अफेयर का क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये किया गया है लोनार झील को। महाराष्ट्र के लोनार झील को 2020 में रामसर साइट में शामिल किया गया, तो यहाँ पे लोनार झील राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था, जनगणना 2011 के अनुसार सबसे अधिक साक्षरता दर केरल के किस जिले की है? तो ये है दोस्तों कोट्टयम की 97.21। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था, भारतीय पर्यटन सांख्यिकी 2020 के अनुसार 2019 राज्य में आने वाले पर्यटकों का सबसे ज़्यादा किस राज्य ने आकर्षित किया है? तो ये किया है उत्तर प्रदेश राज्य ने। तो जिन्होंने भी आंसर उत्तर प्रदेश को टिक किया था बिल्कुल आपका आंसर राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था फर्स्ट शिफ्ट में, दूध में कौन सी शर्करा पाई जाती है?
दूध में जो है ना लैक्टोस जो शर्करा होती है वो पाई जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट शिफ्ट का नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों, India 71 year test the journey to triumph in Australia पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं आर कौशिक जी। आर कौशिक इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, बर्डी और एन ईगल शब्द किस खेल से संबंधित है? देखिए बर्डी और ईगल जो शब्द है ना ये गोल्फ खेल से संबंधित है। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा था फर्स्ट शिफ्ट में, तेलंगाना हवाई अड्डे का तेलंगाना हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस कौन है? देखिए तेलंगाना हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस हैं हिमा कोहली और ये तेलंगाना की प्रथम चीफ जस्टिस हैं हाई कोर्ट के। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? तो ये हुआ था 1917 में चंपारण सत्याग्रह हुआ था। अगला क्वेश्चन पूछा था सरयू नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है? देखिए वैसे सरयू नदी के किनारे ये सभी शहर जो है ना स्थित हैं, पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमें आंसर करना था तो अयोध्या इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाता। और साथ में उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार ये तीन राज्य भी सरयू नदी के किनारे पर स्थित है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया एएमआर का फुल फॉर्म, तो एएमआर का फुल फॉर्म होता है एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस। देखिए एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस एएमआर का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था टेम्परेरी फाइल्स का एक्सटेंशन क्या होता है? टेम्परेरी फाइल्स का एक्सटेंशन होता है डॉट टीएमपी और डॉट टीईएमपी, दोनों में से कोई भी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था rural development minister of India कौन है? यानी कि जो ग्रामीण विकास मंत्री है ना वर्तमान में, ये नरेंद्र सिंह तोमर जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था यमुना नदी के किनारे कौन से शहर बसे हुए हैं? देखिए ऑप्शन में दिल्ली था ना, तो हमें दिल्ली टिक करना था। वैसे दो शहर बसे हैं, दिल्ली और आगरा, ये दोनों ही बसे हुए हैं, पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर करेंगे तो दिल्ली राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया सर्वाधिक किस खिलाड़ी ने भारत की टेस्ट मैच की कप्तानी की है? तो ये किया है विराट कोहली ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था हाल ही में डिप्टी इलेक्शन कमीशन कमिश्नर कौन नियुक्त हुए हैं? हाल ही में डिप्टी इलेक्शन कमिश्नर जो है ना उमेश सिन्हा को नियुक्त किया गया है, तो Umesh Sinha is the right answer. Next question पूछा गया पाथवे टू गॉड पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? पैथवे टू गॉड जो पुस्तक है ये महात्मा गांधी जी के द्वारा लिखा गया, तो महात्मा गांधी जिन्होंने भी आंसर किया इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल राइट दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था काजू की खेती के लिए सबसे उपयुक्त जो मृदा है वो कौन सी होती है? तो ये होती है सैंडी लोमी जो मिट्टी है ना, ये काजू की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मृदा मानी गई है। तो ये थे दोस्तों 75 जीके जीएस करंट अफेयर के 100% रियल क्वेश्चन जो आज आपके 12 अप्रैल के ऑल शिफ्ट में पूछे गए हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, वीडियो को सभी दोस्तों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर कीजिएगा और आने वाले दिनों में जिनका भी एग्जाम है ना इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए सभी शिफ्ट का एनालिसिस सबसे पहले देखने के लिए। धन्यवाद।